यहाँ पर आप देख सकते हो कि larsen and toubro share में आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.79 परसेंटेज की गिरावट देखने को मिली थी। पर अगर हम यहाँ पर देखें, इस शेयर ने इधर अपना 52 वीक हाई प्राइस बनाया था और उसके बाद आज 50 डेज हो गए हैं और फिर भी ये शेयर आज ऑलमोस्ट 12 परसेंट जितना नेगेटिव में ही चल रहा है। तो आज की वीडियो में हम करने वाले हैं larsen and toubro share का technical analysis और देखेंगे कि इस शेयर में धमाकेदार तेज़ी कब आएगी और इस शेयर को क्या अभी हमें बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस video is only for educational purpose, read the disclaimer carefully. आइए अब हम सबसे पहले इस शेयर के सपोर्ट लेवल्स को डिस्कस कर लेते हैं। तो इस शेयर में जो सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है 1391 का लेवल और ये इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम कर सकता है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर आप देखो ये वाला जो लेवल है, आप ये लाइन देख सकते हो, ये लाइन ये इस शेयर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम क्यों करेगी, क्योंकि यहाँ पर पहले इस शेयर ने इसी लेवल्स पर मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया था। तो और अगर हम करंटली देखें तो करंटली ये शेयर एकदम अपने इस वाले सपोर्ट लेवल के इधर ही टिका हुआ है। तो मुझे लगता है कि ये सपोर्ट इस शेयर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और अगर ये शेयर ये सपोर्ट तोड़ देता है तो उसके बाद जो इस शेयर में अगला सपोर्ट है वो है 1321 का लेवल और ये भी इस शेयर के लिए एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है क्योंकि पहले ये शेयर इधर कई बार सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर फर्स्ट टाइम, यहाँ पर सेकेंड टाइम और यहाँ पर थर्ड टाइम। इसलिए ये दोनों सपोर्ट लेवल्स आप चाहिए तो नोट डाउन भी कर सकते हो। फर्स्ट सपोर्ट है 1391 का लेवल और जो सेकंड सपोर्ट है वो है 1321 का लेवल। आइए अब हम इस शेयर के इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स को देख लेते हैं। दोस्तों इस शेयर में यहाँ पर दो इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स है। जो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है वो है ये वाला लाइन 1442 का लेवल और ये इस शेयर के लिए इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है क्योंकि पहले ये शेयर इस जोन में सपोर्ट लेता था। आप यहाँ पर देख सकते हो इधर एक बार सपोर्ट लिया था, इधर एक बार, इधर एक बार और इधर एक बार। तो यहाँ पर पहले ये जोन इस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करता था, तो अभी ये जोन इस शेयर के लिए एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। और जो दूसरा और सबसे इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है 1566 का लेवल। और ये इतना इम्पोर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो इस शेयर में एक अच्छा सा अप मूव चालू था, पर फिर जैसे इस शेयर का प्राइस इस वाले लेवल पर पहुंचा उसके बाद ही इस शेयर में गिरावट शुरू हो गई और यहाँ पर इस शेयर ने मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। तो 1566 का लेवल इस शेयर के लिए एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। आइए अब हम देख लेते हैं कि क्या हमें इस शेयर को अभी बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए।
इस शेयर में मैं करंटली बाइंग करूंगा, मतलब मैं इस शेयर में करंटली खरीदारी ही करूंगा। और उसके पीछे का एक सिंपल लॉजिक है, ये शेयर एकदम अपने सपोर्ट लेवल के नज़दीक आ गया है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस प्राइस से लेके इधर तक इस शेयर में कंटिन्यूस गिरावट ही चल रही थी, पर करंटली ये शेयर यहाँ पर सपोर्ट के इधर टिका हुआ है और इस लेवल के नीचे नहीं जा रहा है। तो यहाँ से मुझे लगता है कि इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। और अगर ये शेयर ये सपोर्ट तोड़ देता है तो इसके बाद ये शेयर इस वाले लेवल पर आएगा, 1328 के लेवल्स पर आएगा और उसके बाद भी इस शेयर में एक अच्छी तेज़ी आ सकती है। तो यहाँ पर मेरा जो स्टॉप लॉस रहेगा वो रहेगा 1320 का क्लोजिंग बेसिस पे। तो यहाँ पर रिस्क बहुत ही कम है। और अगर हम टारगेट की बात करें तो ये शेयर शॉर्ट टर्म में 1650 रुपीज़ तक के टारगेट्स आराम से अचीव कर सकता है अगर इस शेयर को मार्केट का साथ मिला तो। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। और दोस्तों, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आप कुछ भी डिसीजन लेते हो तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से पहले कंसल्ट करें। धन्यवाद।